मध्य प्रदेश के मौसम समाचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर रोजाना मौसम अपडेट देखने को मिलेगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप कमेंट में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि आपके जिले का भी मौसम अपडेट हम दे सकें। वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल है तो अंत तक इसे जरूर देखें। चलिए जानते हैं आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश में तापमान कैसा रहने वाला है, मध्य प्रदेश के कौन-कौन से इलाकों में किस तरीके का मौसम रहने वाला है और कैसा अभी तापमान यहां पर रिकॉर्ड किया जा रहा है। क्या मध्य प्रदेश में आने वाले दिनों में कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है या फिर ठंड से राहत मिलती हुई दिखाई देगी? क्या मध्य प्रदेश में बरसात के आसार नजर आ रहे हैं, बारिश हो सकती है या फिर नहीं, ये भी हम जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं मध्य प्रदेश के अलग-अलग जिलों का हाल, यानी कि अलग-अलग जिलों में अभी क्या कुछ हाल बना हुआ है और कैसा तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में केवल सुबह और रात के समय ही ठंडक का एहसास हो रहा है, दिन के समय अच्छी खासी गर्मी बनी हुई है। आपको बता दें कि खर-, खजुराहो में सबसे कम न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया, यहाँ पर 12 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा खंडवा, खरगोन में दिन का तापमान काफी ज्यादा रहा, 36 डिग्री के पार यहाँ पर तापमान पहुंच गया। खंडवा, खरगोन में 36.5 डिग्री सेल्सियस दिन का तापमान रिकॉर्ड किया गया, यानी कि दिन में काफी ज्यादा गर्माहट बनी रही। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि कुछ सिस्टम एक्टिव होने से कुछ इलाकों में बूंदाबांदी हो सकती है। तापमान की अगर बात की जाए तो प्रदेश में कई जगहों पर तापमान सामान्य से ज्यादा है। खजुराहो में न्यूनतम तापमान 12, नौगांव में 12.6 रहा, उज्जैन में 12.8, नरसिंहपुर में 13 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, धार ग्वालियर में 14 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, रीवा में 13 डिग्री सेल्सियस। मंडला की बात करें तो यहाँ पर 13.5 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, राजगढ़ में 13.8 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, दतिया में 14.3 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, रतलाम में 14 डिग्री सेल्सियस और भोपाल में न्यूनतम तापमान 14.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अगले 24 घंटे की बात करें तो रीवा संभाग के कुछ जिलों में, अनूपपुर, डिंडोरी जिले में कहीं-कहीं पर हल्की बारिश हो सकती है और यहां के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि बाकी अन्य जिलों में मौसम शुष्क रहने वाला है। पश्चिमी विक्षोभ के चलते ये पूरा मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है, जिसके चलते छिटपुट बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं। पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ स्थान पर बारिश और गरज के साथ छिटपुट बारिश हो सकती है। इसके अलावा आपको बता दें कि सभी जगह पर मौसम सामान्य ही रहने वाला है, यानी कि शुष्क रहेगा। रीवा संभाग के जिलों, अनूपपुर, डिंडोरी जिले में हल्की बारिश होने की संभावना है।
इसके अलावा मौसम विभाग की माने तो प्रदेश के मौसम को प्रभावित करने वाले कई सिस्टम इस समय एक्टिव दिख रहे हैं। पूर्वी मध्य प्रदेश में कहीं कहीं पर बारिश की संभावना है। हालांकि ठंड बढ़ने के आसार नहीं है, यानी कि इसी तरीके से मौसम बना रहेगा। 26 फरवरी तक न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है, क्योंकि कुछ जिलों में बादल छाए रहेंगे। ऐसे में यहां पर न्यूनतम तापमान बढ़ता हुआ दिखाई देगा। मौसम विभाग की माने तो एक लंबी ट्रफ रेखा पूर्वी मध्य प्रदेश के छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार से होते हुए पश्चिम बंगाल तक फैली हुई है, जो कि 24 फरवरी से लेकर 26 फरवरी के बीच इन इलाकों में मौसम को प्रभावित करेगा। यानी कि रीवा, अनूपपुर, डिंडोरी संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर हल्की बारिश की संभावना है। बाकी अन्य जगह पर मौसम सामान्य रहने वाला है। और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में सुबह शाम ही केवल ठंड का एहसास होगा, बाकी दिन के समय गर्माहट का एहसास होता रहेगा, क्योंकि इस समय काफी तेज धूप निकल रही है। ऐसे में मौसम में राहत मिलने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले कुछ दिनों में इसी तरीके का मौसम रहेगा और इसके बाद जो है वो मौसम में परिवर्तन देखा जाएगा। बाकी सभी जिलों में मौसम पहले की तरह सामान्य रहेगा। हर दिन मौसम से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को लाइक कर हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।